जय हिंद दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे उत्तर प्रदेश के चुनाव की। दोस्तों जैसे कि आप जानते हो उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से चल रहा है। पहला जो चरण है उत्तर प्रदेश चुनाव का वो 10 फरवरी को, लास्ट का जो चरण है वो 7 मार्च को है और 10 मार्च को नतीजे आ जाएंगे कि उत्तर प्रदेश में सरकार किसकी बनने वाली है। पर दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुसलमान जो है वो आखिरकार किसको चुनेंगे? क्या समाजवादी पार्टी का जो गठबंधन है अखिलेश और जयंत चौधरी के, क्या मुसलमान उनको वोट देंगे, या जो MIM AIMIM Asaduddin Owaisi जी की जो पार्टी है जिसने 100 सीटों पर उम्मीदवार उतारने की घोषणा की है और ज़्यादातर उम्मीदवार उतार भी दिए हैं सीटों पर और कैंपेनिंग चल रही है उनकी। वहीं दोस्तों क्या मुसलमान AIMIM को पसंद करेंगे, MIM को वोट देंगे, ये आने वाला टाइम बताएगा। पर दोस्तों जो asaduddin owaisi अब डोर टू डोर कैंपेनिंग भी करने लगे, 100 सीटों पर जो उम्मीदवार उतारने की घोषणा करी है ज़्यादातर उम्मीदवार उन्होंने उतार भी दिए। asaduddin owaisi जो है वो दो लोगों की ज़्यादा राजनीति करते हैं, एक तो मुसलमान वहीं दूसरा दलित। अगर मुसलमान और दलित एक साथ आकर asaduddin owaisi को वोट देते हैं तो दोस्तों asaduddin owaisi जी की ज़्यादा सीटें आ सकती हैं। पर दोस्तों आज हम बात करेंगे asaduddin owaisi ने सौ सीटों पर उम्मीदवार उतारने की घोषणा करी है, asaduddin owaisi की पार्टी कितनी सीटें जीत सकती है 100 में से, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों देखिए बहुत सी ऐसी सीटें हैं जहां पर 60% मुसलमान भी है, 50% भी है, 40% भी है, 35% भी है, 30% भी है। जहां पर ज़्यादा मुसलमान हैं वहीं वहां पर ही asaduddin owaisi जी ने उम्मीदवार उतारने की घोषणा करी है। अब दोस्तों दो सवाल उठते हैं, क्या मुसलमान समाजवादी या जयंत चौधरी को यानी आरएलडी के गठबंधन को वोट देना पसंद करेंगे, या जो asaduddin owaisi मुसलमानों की राजनीति करते हैं, दलित की राजनीति करते हैं, क्या जो मुसलमान हैं वो AIMIM को वोट देंगे? वहीं जो दलित है जो मायावती को ज़्यादा वोट देना पसंद करते हैं, क्या दलित MIM के पास आना पसंद करेंगे? ये दो सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये जो सवाल बनते भी हैं क्योंकि asaduddin owaisi दलित और मुसलमान की राजनीति करते हैं, अगर दोस्तों मुसलमान और दलित दो सीट सौ सीटों पर जो उम्मीदवार उतार रही है अगर एक साथ आ जाते हैं और asaduddin owaisi जी को मानते हैं अपना नेता और सोचते हैं कि हम इन्हें वोट करें, तो asaduddin owaisi की काफ़ी ज़्यादा सीटें आ भी सकती हैं। पर अब दोस्तों देखना होगा कि asaduddin owaisi जो 100 सीटों पर उम्मीदवार उतारने जा रहे हैं, क्या वो कोई उम्मीदवार जिता भी पाते हैं, कितनी सीटें निकाल पाते हैं, या सिर्फ और सिर्फ Akhilesh Yadav और आरएलडी के जो अध्यक्ष हैं जयंत चौधरी के जो गठबंधन है क्या उसको ही नुकसान पहुंचा पाएंगे और बीजेपी को फायदा पहुंचेगा? इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया और asaduddin owaisi कितनी सीटें निकाल सकते हैं, नीचे comment बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।